नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. आप बिल्कुल सही पढ़ रहे हैं कि यूएस और Canada दोनों ही भारत के खिलाफ हैं। जिस तरीके से बीते कुछ घंटों में भारत और Canada के बीच में डिप्लोमेटिक टेंशन बढ़ा है, जिसके कारण भारत और Canada दोनों ही अपने अपने डिप्लोमेट्स को वापस बुला लेते हैं। इन सभी घटना के पीछे अगर आप बात करेंगे तो यूएस का एक बहुत ही बड़ा बैकिंग है, या अगर इसको हम बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो जितना उछल कूद जस्टिन ट्रूडो कर रहे हैं वो इसीलिए कर पा रहे हैं क्योंकि यूएस का उनको बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से बैकिंग है। अगर हम स्पेसिफिकली बात कर ले हरदीप सिंह निज्जर के बारे में या गुरपतवंत सिंह पन्नू के बारे में या किसी भी तरीके से जो एंटी इंडिया मूवमेंट चलते हैं यूएस, Canada या ऑस्ट्रेलिया में, ये सभी जो इंसिडेंट्स है वो हम सभी के सामने हैं। तो यहाँ पे जो एक सवाल हम इंडियंस को अपने आप से पूछना चाहिए वो ये है कि यूएस जो एक देश के बारे में हर वक्त कहता है कि उस देश के पास राइट टू सेल्फ डिफेंस है, तो क्या वो जो राइट टू सेल्फ डिफेंस है वो सिर्फ उसी स्पेसिफिक देश के पास है, या ये जो राइट टू सेल्फ डिफेंस है इसका हकदार कोई और देश भी है? मैं किस देश के बारे में कह रहा हूं, मैं ये मान के चलता हूं कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। सबसे पहले हम बहुत ही सिलसिलेवार तरीके से समझते हैं कि किस तरीके से यूएस का इस पूरे घटना में एक बहुत ही एक्टिव पार्टिसिपेशन है। अगर हम बात करें यूएस, Canada, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूके के बारे में, तो ये सभी कोई मिला के एक ग्रुप क्रिएट किए हैं जिस ग्रुप का नाम है फाइव आईज। सो ये बेसिकली आपका एक इंटेलिजेंस शेयरिंग ग्रुप है। अगर किसी भी तरीके से इन पांचों देशों में से किसी भी एक देश को कोई भी ऐसा इनपुट मिलता है जिससे इनको लगता है कि इनके जो अलाइज है उनको खतरा महसूस होगा या उनको खतरा पहुंचेगा, तो ये सारे आपस में इंटेलिजेंस शेयरिंग करते हैं। ये जस्ट एक बहुत ही रफ आइडिया है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स रेज होते हैं, वो ये है कि अगर यूएस अपने हिसाब से कोई भी ग्रुप क्रिएट करता है और अगर उस ग्रुप से उसको फायदा होता है तो उस ग्रुप के बारे में वो बढ़ चढ़कर बातें करता है। लेकिन अगर किसी भी तरीके से कोई और देश जिनके संबंध यूएसए के साथ उतने अच्छे नहीं है, अगर वो किसी भी तरीके का अगर ग्रुपिज्म को क्रिएट करता है या किसी ग्रुप में वो पार्टिसिपेट करता है तो इसके बारे में बढ़ चढ़कर एक नेगेटिविटी फैलाया जाता है। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें हरदीप सिंह निज्जर के असैसिनेशन के बारे में, तो टिल डेट अब तक कोई भी ऐसा इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में नहीं है जिसको पढ़ के हमें कुछ समझ में आए कि एग्जैक्टली कौन सा ऐसा डॉक्यूमेंट या इंफॉर्मेशन शेयर किया गया है बाय गवर्नमेंट ऑफ Canada, जिसके बेसिस पे Canada ये बार-बार कहता हुआ आया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इसके पीछे हाथ था या स्पेसिफिकली हमारे रॉ एजेंट्स का इसके पीछे हाथ था। ना ही तो किसी भी तरीके से अब तक ये बताया गया है कि यूएस ने एग्जैक्टली कौन सा इंफॉर्मेशन शेयर किया था Canada के साथ में। लेकिन जो एज पर न्यूयॉर्क टाइम्स है, इसके हिसाब से यूएस के जो इंटेलिजेंस होते हैं या इनके जो डिपार्टमेंट होते हैं वो Canada के ऑफिसर्स से मिलते हैं और इनके बीच में मल्टीपल मीटिंग्स होती है, जिसके बाद दोनों आपस में मिल बैठ के एक कंक्लूजन पे पहुँचते हैं, जहाँ पे कहा जाता है कि हरदीप सिंह निज्जर के असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हाथ। ये हमारे सामने सितंबर 2023 का आर्टिकल है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स के हवाले से ये कहा गया है कि यूएस के इंटेलिजेंस एजेंसीज अपने कैनेडियन काउंटर पार्ट से मिलते हैं और उनको कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, और ये जो इन्फॉर्मेशन शेयर किया गया था, कुछ कम्युनिकेशन को इंटरसेप्ट किया गया था जो हमारे Indian diplomats के द्वारा किया गया था, जो कि Canada में स्टेशनड है। तो यहाँ पे अगर आप बहुत ही लमसम तरीके में समझना चाहें तो कुछ ऐसे कम्युनिकेशंस हुए होंगे, वो भी एग्जैक्टली नहीं मालूम कि इस बात में भी कितनी हकीकत है। तो इन्हीं सब चीज़ों को एक बेस बना के यूएस कुछ इंटेलिजेंस शेयरिंग करता है Canada के साथ में, और Canada और यूएस मिल बैठ के एक कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं जहां पे वो कहते हैं कि इस असैसिनेशन के पीछे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हाथ है। वहीं पे अगर हम बात करें यूएस का डिलेमा के बारे में, तो यूएस एक तरीके से ये तो चाहता है कि वो इंडिया को प्रेशराइज करे इस मामले में, लेकिन वो ये भी इंश्योर करता है कि किसी भी तरीके से भारत को अधिक प्रेशराइज ना करे या किसी भी तरीके से वो भारत को नाराज ना करे। यहाँ पे दिमाग में सवाल आएगा कि आखिर में यूएस ऐसा क्यों करना चाहेगा। तो एक बात का ध्यान रखिएगा कि जैसे ही चाइना का कद बढ़ा है वैसे ही यूएस काफी अनकंफर्टेबल हो गया और as a backup US India को खड़ा कर रहा है चाइना के सामने, जो कि एक कंप्लीट तरीके से यूएस का अपना इंटरेस्ट है। तो यहाँ पे अगर आप लमसम बात को समझना चाहें तो वो ये है कि यूएस हमें प्रेशराइज भी कर रहा है, जहाँ पे एंथनी ब्लिंकन मल्टीपल टाइम्स ये कह चुके हैं कि इस पूरे मामला में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को Canada के साथ पार्टिसिपेट करना चाहिए इन्वेस्टिगेशन में। वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी स्टेटमेंट्स दिए गए हैं जो कि हमारे फेवर में थे। तो कहने का मतलब है कि ये as an act of balance करने का प्रयास किया जा रहा यूएस के द्वारा। जो एज पर मीडिया रिपोर्ट है उसके हवाले से ये खबर है कि बीते कुछ दिनों में यूएस, Canada और इंडिया के जो काउंटर पार्ट्स हैं उनके बीच में काफ़ी सारे मीटिंग्स हुए हैं और उसी मीटिंग्स के दौरान कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन शेयर किए गए हैं इंडिया के साथ जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो काफ़ी credible information है रिगार्डिंग हरदीप सिंह निज्जर के असैसिनेशन के बारे में। लेकिन वहीं पे अगर हम भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अब तक ये एक्सेप्ट नहीं किए हैं कि किसी भी तरीके का कोई इन्फॉर्मेशन उनके साथ शेयर किया गया है। अगर आप इस मामले को बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किसी भी तरीके से हरदीप सिंह निज्जर इतना इंपॉर्टेंट नहीं था कि Canada को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस को खराब करने चाहिए थे। वहीं पे अगर हम बात करें Canada का इकोनॉमिक कंडीशन के बारे में तो बीते कुछ सालों में वहां पे महंगाई खूब बढ़ा है और क्योंकि अगले साल के अक्टूबर के महीने में Canada में इलेक्शन होने वाले हैं और इनको बहुत हद तक Canada में जो सिख रहते हैं उनका इनको सपोर्ट एंजॉय होता है। और फिलहाल का जो कंडीशन है जस्टिन ट्रूडो का वो ये है कि न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के द्वारा इनको सपोर्ट किया जाता है और न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी को जो लीड करते हैं वो जगमीत सिंह लीड करते हैं। और जगमीत सिंह के बारे में कहने की ज़रूरत नहीं है कि ये कंप्लीट तरीके से एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ में वो शामिल रहते हैं। तो यहाँ पे जो लमसम कहने का मतलब है वो ये है कि किसी भी तरीके से जस्टिन ट्रूडो अपने आप को रेलिवेंट रखना चाहते हैं और इस प्रोसेस में वो इस हद तक गिर चुके हैं जहां पे वो भारत के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन को खराब करना चाहते हैं या इनफैक्ट कर दिए हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.